रोज़ाना ज्ञानवर्धक चीज़ों को जानने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें। Namaskar Dosto Jaimata Di। स्वागत है आपका हमारे चैनल में। दोस्तों 22 मई को है अमावस्या का दिन, वह भी ज्येष्ठ मास की अमावस्या, जो कि साल में सबसे महत्वपूर्ण और फलदायी अमावस्या मानी जाती है। ज्येष्ठ माह की अमावस्या को बड़ और वट अमावस्या भी कहते हैं। इस अमावस्या में सुहागिन महिलाएं वट सावित्री व्रत रखती हैं और विधि विधान से पूजा करके अपने पति की दीर्घ आयु की कामना करती हैं। संयोग देखिए कि इस बार इस अमावस्या के साथ ही शनि जयंती भी पड़ रही है। जी हाँ, और इतना ही नहीं, इस साल इस ज्येष्ठ अमावस्या का महत्व और भी बढ़ गया है क्योंकि क्योंकि इस दिन चार विशेष संयोग बन रहे हैं। इनमें शनि जयंती का संयोग, सर्वार्थ सिद्धि योग, अमृत सिद्धि योग और त्रिग्रही संयोग शामिल हैं। इसके अलावा ऐसा कहा जाता है कि इस अमावस्या के दिन शनि महाराज का जन्म हुआ था। इसी वजह से वट अमावस्या के दिन वट और पीपल की पूजा करने से भगवान शनिदेव भी प्रसन्न होते हैं और व्यक्ति का शनि दोष इस दिन दूर होता है। ज्योतिष के अनुसार इस दिन सर्वार्थ सिद्धि योग के साथ अमृत सिद्धि योग भी बन रहा है और दोस्तों ये मुहूर्त विशेष फलदायी माना जाता है। बता दें कि इस दिन वट सावित्री व्रत होने के कारण महिलाओं को अखंड सौभाग्य के साथ सुख समृद्धि और ऐश्वर्य की भी प्राप्ति होगी। लेकिन दोस्तों सबसे महत्वपूर्ण बात इस दिन यह है कि करीब करीब 900 सालों के बाद इस दिन ग्रह नक्षत्रों की ऐसी चाल बनी है कि वृषभ राशि में सूर्य, चंद्र, बुध और शुक्र एक साथ रहेंगे और यह संयोग कई अरसों बाद देखने को मिला है। इतना ही नहीं, आपको बता दें कि इस दिन शनि की स्वराशि मकर में एक साथ तीन ग्रह विराजमान होंगे। मकर राशि में शनि के साथ साथ गुरु और चंद्रमा की युति बन रही है, जिसकी वजह से त्रिग्रही संयोग भी बन रहा है। जी हाँ, और दोस्तों ये सारे संयोग एक बड़ा सा महासंयोग बना रहे हैं, जो कि कुछ राशि वालों की किस्मत पूरी तरह से बदल कर रख देगा। तो आखिर ये राशियां कौन सी हैं और इन्हें क्या लाभ होंगे, आइए हम आपको इस वीडियो में बताती हैं। तो आपसे अनुरोध है कि वीडियो को आप बिल्कुल भी मिस ना करना और इसे अंत तक ज़रूर देखना। चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों आपको बता दें कि इन राशि के लोगों के लिए यह सितारों की स्थिति बहुत ज़्यादा खुशी लाने वाली है, समृद्धि लाने वाली है। जी हाँ, यदि इनके मन में अगर कोई भी अशांति घिरी हुई थी तो वह अब तुरंत ही दूर हो जाएगी। जी हाँ, भगवान शनिदेव की कृपा से आप लोगों को शारीरिक परेशानियों से भी छुटकारा मिलेगा। खास करके आपके घर में धन संपदा का आगमन होगा। चाहे आप व्यापारी हो या चाहे आप नौकरी पेशा हो, भगवान शनिदेव की कृपा से आपको अपने जीवन में इस समय आपको अपने जीवन में इस समय सफलता अवश्य ही प्राप्त होगी। अगर आपके ऊपर कोई कर्जा सिर पर चढ़ा हुआ है तो वह भी अब उतरने का समय आ चुका है। अगर किसी को आपने कोई कर्जा दिया हुआ है या फिर कहीं पर आपका पैसा अटका हुआ है तो वह भी जल्द ही से वापस ज़रूर आएगा। दोस्तों, इस समय आपके सारे अधूरे कार्य पूरे होंगे। आपको अपने कार्य क्षेत्र में मान सम्मान मिलने वाला है। आपके परिश्रम का रिजल्ट अब आने वाला है। दोस्तों, भगवान शनिदेव की कृपा पाने के लिए आप इस दिन भगवान शनिदेव की पूजा आराधना ज़रूर करें। इसी के साथ दान पुण्य भी अवश्य करें। दोस्तों, माता तुलसी जी के आगे शाम के वक्त एक तेल का दीपक आप जलाकर अवश्य रख दें और इसी के साथ शाम के वक्त शनि चालीसा और शनि चालीसा और बजरंग बाण का पाठ करें। इससे भगवान शनिदेव आपसे ज़रूर प्रसन्न हो जाएंगे। दोस्तों, जिन राशि वालों की हम यहाँ पर बात कर रहे हैं वे राशियाँ हैं मेष राशि, वृषभ राशि, सिंह राशि, कन्या राशि, तुला राशि, कुंभ राशि, वृश्चिक राशि और मकर राशि। दोस्तों, आपसे अनुरोध है कि आप कमेंट सेक्शन में सच्चे दिल से जय शनिदेव अवश्य लिख दें और जितना हो सके इस वीडियो को अपने व्हाट्सएप और फेसबुक पर शेयर कर दें।